पिछले वीडियो में हमने antigua देखा, अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो ऊपर लिंक है, क्लिक करके आप देख सकते हैं। मैंने कहा था कि एक रिक्शे वाले ने हमको रिकमेंड किया कि यहाँ पर पास में एक जगह है जिसका नाम altamira है, तो हम यहाँ से रिक्शा करने वाले हैं।
अभी ये रिक्शा जो कि हम लोग को बोल रहा है दो सौ दो सौ डॉलर, दो सौ किस्सा, यानी कि डेढ़ सौ किस्सा में हमने इसका फाइनल किया। हम लोग ये बैठे हुए रिक्शे के अंदर। बचपन में स्कूल में एक रुपये दे के स्कूल जाते थे रिक्शे, आज बीस डॉलर दे के यहाँ पर guatemala में सफ़र कर रहे हैं। मैं कैसा लगा रिक्शे में? बच्चों को पहली बार रिक्शा में बैठा के कैसा लगा रिक्शे में? इसको यहाँ पर बोलते हैं Tuktuk, जैसे थाईलैंड में भी इसको Tuktuk बोलते हैं बहुत सारी जगह। इंडिया में खाली शायद रिक्शा बोलते हैं।
बहुत साल के बाद मैं भी रिक्शे में बैठ रहा हूँ। आखिरी बार 2015 में जब इंडिया गया था तब बैठा था, उसके बाद अब 2022 में तकरीबन सात साल हो गए, उसके बाद अब रिक्शे में बैठ रहा हूँ। रिक्शा स्ट्रगल कर रहा है ऊपर चढ़ने के लिए, पहाड़ी रास्ता है इस वजह से।
नीचे उतर रहा है क्योंकि ऊपर ढलान है चढ़ने के लिए, वेट की वजह से नहीं चढ़ सकते, तो यहाँ थोड़ा सा हमको चलना पड़ेगा, देखते हैं।
आधे घंटे बाद अभी यहाँ हम पार्किंग पर पहुँच चुके हैं। रिक्शे वाले ने हमको डेढ़ घंटे का टाइम दिया है, कहा कि डेढ़ घंटे में आप घूम के वापस आ जाए। तो चलिए altamira को एक्सप्लोर करते हैं। यहाँ लिखा हुआ है बिएनवेनिदो altamira, welcome to Altamira. यहाँ पर अंदर जाने के लिए एंट्री फ़ीस है और उसकी यहाँ लाइन लगी हुई है। अंदर जाने की फ़ीस पर पर्सन 25 कित्साल यानी कि तीन डॉलर पच्चीस सेंट और बच्चों की टिकट दो डॉलर है। तो अंदर घुसते ही सबसे पहले हमको ये पुतला सामने नज़र आया। यहाँ पर हमने फ़ोटो खिंचाया और उन्होंने पूरा रास्ता ऐसे बनाया है कि बहुत सारी जगह पर हम फ़ोटो खींच सकते हैं और फ़ोटो खींचने के लिए जगह-जगह पर कुछ ना कुछ रखा हुआ है। जैसे रास्ते में यहाँ पर ये साइकिल रखा, आगे चलेंगे तो उन्होंने कुछ झूले रखे हैं और अलग-अलग स्टाइल में बहुत सारी चीज़ें रखी है जिसके ज़रिए से हम फ़ोटो खींच सकते हैं। अब यहाँ से आपको सीनरी देखने मिलेगी जो altamira, altamira का मतलब ही होता है कि सीनरी, जो बहुत ही अच्छा व्यू, ऊपर से आपको बहुत अच्छा व्यू मिलेगा। तो ये पूरे रास्ते में आपको व्यू मिलेगा और जगह-जगह पर फ़ोटो के सेशन आएंगे। और यहाँ पर कुल तीन हाथ है, सबसे दो लकड़े के हाथ है और उसके बाद में एक इसको mano de oro कहते हैं, यानी सोने का हाथ, गोल्डन हाथ। तो चलो देखते हैं आगे। यहाँ पर एक रेस्टोरेंट भी है जहाँ पर आप बैठकर अच्छा व्यू लेके अपना लंच कर सकते हैं या फिर कॉफ़ी पी सकते हैं।
पहला जो लकड़े का हाथ आने वाला है वो बिल्कुल रेस्टोरेंट के पास में ही है, तो हम वहाँ जाते हैं और यहाँ पर सबसे पहले फ़ोटो निकालते हैं। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में इसको बनाया गया है, एकदम नेचुरल। और यहाँ पर बच्चों के खेलने के लिए बहुत सारी चीज़ें रखी गई है। अब यहाँ से हम जाएंगे mano de oro यानी गोल्डन हैंड के पास, वहाँ पर जाके फ़ोटो खींचेंगे, आपको यहाँ बताते हैं। कुछ इस तरह से दिखता है। और आखिर में ये एक बड़ा पुतला लेटा हुआ है जिसके अंदर से हम जा सकते हैं और उसके हाथ के पास पहुंच के फ़ोटो खींच सकते हैं। altamira को एक्सप्लोर करने के बाद में हम सीधा अपने होटल में वापस जाने वाले थे, लेकिन रिक्शे वाले ने हमें कहा कि जब यहाँ तक आ ही चुके हो तो पानाहाचल क्यों नहीं चले जाते, यहाँ से सिर्फ तीन घंटे का रास्ता है और वहाँ टूरिस्ट भरे पड़े होते हैं। तो हमने फ़ौरन होटल बुक कराई और चले गए। तो अगले वीडियो में पानाहाचल में मिलते हैं।